हेलो बच्चों, आज मैं आपको जो आपको डीओई की तरफ से Practice Paper 2 मिला है तो उसका आज मैं आपको पार्ट ए का सेक्शन 2 कराऊंगी, ठीक है। केस स्टडी क्वेश्चंस आज हम करने वाले हैं। Section 1 हम कर चुके हैं जो 16 क्वेश्चन थे 1 मार्क्स के, तो आज वाले भी सिक्स, अ, 1 मार्क के क्वेश्चन है, लेकिन ये केस स्टडी पे। चलिए देखते हैं, 17 टू 20 क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखा है आपके पास, underground water sump is popular in India. It is usually used for large water sump storage and can be built cheaply using cement-like materials. Underground water sumps are typically chosen by people who want to save space. The water in the underground sump is not affected by extreme weather conditions. The underground sump maintains cold temperatures in both winter and summer. ठीक है, हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं यहाँ। तो भारत में भूमिगत होदी प्रचलन में है, इसका उपयोग बहुत अधिक मात्रा में पानी इकट्ठा करने के लिए किया जाता है और सीमेंट जैसी सामग्री से सस्ते में निर्मित किया जा सकता है। होदी में एकमात्र, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर है, पानी पर मौसम का कोई असर नहीं पड़ता। भूमिगत होदी पानी के तापमान को मौसम के अनुकूल नियमित रखती है। एक व्यक्ति किसी अपार्टमेंट में पानी एकत्रित करने के लिए भूमिगत होदी बनाना चाहता है, तो देखो मेन हमारे यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है। उसे आयतकार होदी के आयतन को, उसने आयतन को कितना माना है, इतना माना है, ठीक है। देखो पहले मैं आपको क्वेश्चन ये केस स्टडी बता देती हूँ। वैसे मैंने आपको जब प्रैक्टिस पेपर 1 कराया था तब भी बताया था कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हम बिना केस स्टडी पढ़े भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पहले हम इसको तो एक बार देख ही लेते हैं क्या है। देखो आप देख रहे हो यहाँ पर ना ये एक हौदी बनी हुई है। हौदी मतलब क्या होता है, जहाँ पर आप पानी इकट्ठा कर सकते हो, ठीक है। अब एक जना है जिसको ये हौदी ऐसे बनवानी है, ठीक है, आयतकार के आपको उसका आकार दिख रहा है, उसके उसने आयतन हमको यहाँ पर दे रखा है, ये है, ठीक है। अब जो आप ये देख रहे हो ना, हौदी जो है वो किसकी, क्यूबॉइड शेप की है, घनाभ के आकार की है। तो अगर मैं आपसे इसके आयतन की बात करूं तो इसका आयतन होगा L into B into H. तो यहाँ आपको इंटू नहीं करना, उन्होंने पहले से ही आयतन आपको जो ये आयतन है ये आपको दे रखा है, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस आपसे कह रहा है यहाँ पर, चलो देखते हैं क्या क्वेश्चंस पूछ रहे हैं यहाँ पर। फर्स्ट में वो कह रहा है he planned in such a way that it base dimensions are x plus 1 and x plus 2, how much does he have to dig। कह रहा है वो इस तरीके से प्लान कर रहे हैं उसको हौदी को बनाने का कि जो उसके बेस डायमेंशंस है, बेस डायमेंशंस मतलब उसकी लेंथ और ब्रेथ आपको दे रखी है। तो how much does he have to dig, उसको कितना गहरा खोदेंगे वो, तो इसका मतलब आपको हाइट निकालनी है, यहाँ पर एच निकालना है, ठीक है ना। हिंदी मीडियम वालों के लिए यहाँ देखते हैं, हौदी के आकार की विमाएं, दो विमाएं आपको दे रखी है। हौदी को कितने गहराई तक खोदना होगा, तो कितना गहरा खोदेंगे उसके लिए हमारे को उसकी गहराई पता है, तो मतलब एच पता होना चाहिए, तो एच हमको यहाँ पर निकालना है और ये एल और बी हमको यहाँ पर दे रखा है।
ठीक है, अब अगर हम देखें हमारे को यहाँ पर आयतन तो पहले से ही पता था, पता था ना आयतन, तो चलिए अब यहाँ पर करते हैं हम इसको। ठीक है, देखो तो अगर मैं आपसे पूछूं वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड होता है L into B into H, है ना, घनाभ का आयतन जो है L into B into H होता है, तो वो हम यहाँ पर लिख लेते हैं पहले, तो वो होता है L into B into H. ठीक है, अब ये वॉल्यूम आयतन आपको यहाँ पर दे रखा है x cube plus x square minus four x minus four. ठीक है, अब एल इंटू बी ये भी आपको दे रखा था, एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू, अभी बता रखा था ना कि जो बेस डायमेंशन है वो आपके पास दे रखी है और आपको ये बताना है कि उस हौदी को हम कितना खोदेंगे, तो मतलब एच आपको बताना है, तो एच को यहाँ पर ऐसे ही छोड़ दो फिर आप। ठीक है, अब हम इसको बताएंगे कैसे, देखो आप क्या करो, इसको खोल दो, मतलब फर्स्ट नंबर सेकंड ब्रैकेट, फिर प्लस डाल के ये वाला सेकंड नंबर वन और सेकंड ब्रैकेट। ठीक है, ये इनटू में एच आपका यहाँ पर ऐसे ही चल रहा है, तो x cube plus x square minus four x minus four, तो इन दोनों को इंटू किया तो एक्स स्क्वायर आ गया, एक्स को टू से किया तो टू एक्स आ गया, यहाँ पर प्लस का एक्स और प्लस का टू आ गया। ठीक है, यहाँ तक, और इसके साथ में ये एच ऐसे ही चल रहा है, तो टू एक्स प्लस एक्स को मैं थ्री एक्स लिख सकती हूँ, तो x cube plus x square minus का four x minus four is equal to x square plus three x plus two. ठीक है, अब इसको हम नीचे ले आते हैं, x square plus three x plus two is equals to h हो गया। अब डिवाइड करना पड़ेगा, तो डिवाइड हम कैसे करने वाले हैं यहाँ पर, तो हमने ये चैप्टर नंबर टू में डिवीजन सीखा हुआ है, है ना, तो x cube plus x square minus four x minus four, और यहाँ पर लिख देंगे हम x square plus three x और प्लस का टू। ठीक है, चलिए देखिए फर्स्ट डिजिट से करते हैं हमेशा, तो यहाँ एक्स क्यूब है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, तो एक एक्स चाहिएगा, तो एक्स क्यूब आ गया। अब इस एक्स से इन तीनों को मल्टीप्लाई करके लिखना है, इसको भी, इसको भी और इसको भी। ठीक है ना, तो x को एक्स स्क्वायर से किया तो थ्री एक्स आया, x को थ्री एक्स से किया तो थ्री एक्स स्क्वायर आया, और x को टू से किया तो टू एक्स आया। ठीक है, प्लस का आएगा यहाँ पर, कट कर दें, साइन चेंज करते हैं, माइनस कर देंगे, फिर माइनस प्लस माइनस, ये कट हो गया। तो एक्स स्क्वायर में से थ्री एक्स स्क्वायर जाएगा तो माइनस का टू एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस के फोर एक्स में माइनस का टू एक्स करेंगे तो माइनस का सिक्स एक्स आएगा, और इस फोर को ऐसे ही उतार दिया मैंने। ठीक है, अब मुझे यहाँ एक्स स्क्वायर चाहिए, तो यहाँ तो एक्स स्क्वायर है ही मेरे पास, तो इसका मतलब टू से कर देती हूँ।
तो टू को एक्स स्क्वायर से इंटू करूंगी तो टू एक्स स्क्वायर आएगा, लेकिन माइनस का आएगा क्योंकि यहाँ पर माइनस लगा हुआ है। अब माइनस टू को थ्री एक्स से करूंगी तो माइनस का सिक्स एक्स आएगा। अब माइनस टू को प्लस टू से मल्टीप्लाई करूंगी तो माइनस का फोर आएगा। सबके साइन चेंज किए मैंने, सब कट हो गए, तो मेरा जीरो आ गया। तो जो मेरा ये निकल के आया एक्स माइनस टू, ये मेरा एच ही तो आया, तो इसका मतलब मेरे पास एच कितना आ गया, एक्स माइनस टू आ गया। चलो फर्स्ट वाला तो आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया। तो फर्स्ट वाला अगर हम देखें तो एक्स माइनस टू हमारा आंसर आ गया, ठीक है ना। मैं यहाँ पर भी टिक कर देती हूँ। सेकेंड वाले में कह रहा है यदि x is equal to four metre तब हौदी का आयतन कितना होगा। अब आपको x का मान यहाँ दे रखा है फोर मीटर है, मतलब x four है, तो हौदी का आपको आयतन बताना है कितना है, ठीक है। यदि x four metre, if x is equal to four metre, what is the volume of the sump, तो वॉल्यूम बतानी है उसकी सम की, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो वॉल्यूम हमारे को पहले से ही पता है क्वेश्चन में, ये रही, तो क्या हम इसमें x की वैल्यू रख दें, x हमारे को फोर दिया इसी में तो रखेंगे तो हमारा आ जाएगा, है ना। तो चलिए यहीं कर लेते हैं इसको, सेकेंड पार्ट को। देखो x cube plus x square minus का फोर एक्स माइनस का फोर, यही है। x की जगह मुझको क्या रखना है, फोर रखना है, तो इसका मतलब फोर का क्यूब प्लस फोर का square minus four into four minus four, तो फोर का क्यूब होगा सिक्सटी फोर, फोर का स्क्वायर होगा सिक्सटीन, माइनस का सिक्सटीन माइनस का फोर ऐसी है, ये तो कट गया। तो सिक्सटी फोर में से फोर माइनस किया तो सिक्सटी मीटर क्यूब मेरा आंसर आ गया। तो वॉल्यूम कितनी आ गई उसकी, वॉल्यूम आ गई यहाँ पर सिक्सटी, तो इसका मतलब इसका आंसर है डी, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी इसको टिक कर देते हैं, ठीक है। अब थर्ड में आपसे कह रहे हैं if x is equal to four and the builder wants to paint the entire inner portion including roof of the sump, what is the total area to be painted। कह रहा है अगर x four है, x अभी भी आपके पास फोर ही है, अब वो बिल्डर जिसने वो हौदी बनवा रहा है जो, वो पेंट करना चाहता है इसको, इनर पोर्शन तो करेगा ही करेगा पेंट, अगर आप यहाँ पर ये देखो तो वो ये इनर पोर्शन तो पेंट करेगा ही करेगा, साथ में कह रहा है इंक्लूडिंग रूफ, जो इसकी रूफ है उसको भी वो पेंट करेगा, ठीक है। तो फिर बताओ क्या बताना है आपको, टोटल एरिया कितना पेंट होगा, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों के लिए यहाँ पर व्यक्ति हौदी के संपूर्ण आंतरिक भाग को रंगना चाहता है, यदि x four है, फोर हो तो रंग रंगने वाले भाग का क्षेत्रफल कितना होगा, वो पूरे उसको रंगना चाहता है, तो इसका मतलब टोटल सरफेस एरिया मांग रहा है ये तो क्यूबॉइड का है ना, संपूर्ण क्षेत्रफल मांग रहा है ना ये मेरे से, किसका, घनाभ का। तो अगर हम उसका फॉर्मूला याद करें तो क्या होता है, two multiply two multiply bracket में L B plus B H plus H L, यही वाला तो फॉर्मूला होता है, है ना। तो चलिए यहाँ लगा लेते हैं इसको।
थर्ड वाला कर रहे हैं ना हम, तो एरिया ऑफ क्यूबॉइड निकालना है, मतलब मुझे यहाँ तो घनाभ का क्षेत्रफल, तो वो हो जाएगा two L B plus B H plus H L. अब मेरे को एल बी और एच पता भी तो होने चाहिए, तो मुझे एल पता था कितना था मेरे पास, एक्स प्लस वन था, और एक्स मुझे फोर दे रखा है, तो ये मेरा फाइव मीटर आ गया। बी मेरे पास था यहाँ पर एक्स प्लस टू, देखो ये लिखे थे ना हमने इनकी, वही चीज़ मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। एक्स मेरे पास फोर है तो बी मेरे पास आ गया सिक्स मीटर, और एच मैंने अभी निकाला था एक्स माइनस टू, तो फोर माइनस टू ये मेरे पास कितना आ जाएगा यहाँ पर टू मीटर। तो अब तो एरिया निकल जाएगा, तो एरिया ऑफ क्यूबॉइड, तो टू एल की जगह फाइव, बी की जगह सिक्स, प्लस बी की जगह सिक्स, एच की जगह टू, प्लस एच की जगह टू और एल की जगह फाइव, ठीक है ना। तो फाइव सिक्स जा थर्टी, सिक्स टू जा ट्वेल्व, फाइव टू जा टेन, ठीक है। अब इसको इंटू कर देंगे, तो इसको जब हम प्लस करेंगे तो पहले फिफ्टी टू आएगा, अब इंटू करेंगे one zero four metre square. चलो देखते हैं आंसर कहाँ है, वन जीरो फोर ये रहा, तो इसका मतलब इसका आंसर है डी, ठीक है। चलिए फोर्थ पार्ट देखते हैं इसका। इसमें आपसे कह रहा है if the cost of paint is twenty five per square metre, what is the cost of painting. तो देखो यहाँ पर आपको कह रहा था एरिया बताओ कितना पेंट होगा, अब यहाँ पर आपसे कह रहा है कि कितनी कॉस्ट लगेगी उस एरिया को पेंट करने के लिए, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों के लिए है, रंगने की कीमत रुपी पच्चीस प्रति वर्ग मीटर है, रंगाई पर कुल कितना खर्चा होगा। तो आपको ये बताना है कि रंगाई जो आपने की है, रंगाई का आपने क्षेत्रफल तो निकाल लिया कि कितने एरिया में, मतलब कितने क्षेत्रफल में उसमें रंगाई होनी है, अब उस पर खर्चा कितना होगा वो भी आपको बताना है, ठीक है ना। तो देखो कैसे हम इसको यहाँ पर निकालेंगे, अगर हम यहाँ पर ही इसको देख लें फोर्थ वाले को, तो मुझे कॉस्ट ऑफ पेंटिंग निकालनी है, यही निकालनी है ना, तो बहुत आसान है ये। तो मेरा क्षेत्रफल कितना आया वन जीरो फोर, कितना था ये मीटर स्क्वायर, और एक मीटर स्क्वायर के पच्चीस रुपए है, तो इसके कितने होंगे, इसको पच्चीस से इंटू कर दो तो छब्बीस सौ रुपये लगेंगे हम आपको पूरे उसको रंगाई कराने के लिए। तो इसका आंसर आ गया ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। चलिए लास्ट देखते हैं। लास्ट में आपसे कह रहे हैं what is the storage capacity in this slum. Storage capacity निकालनी है, मतलब कि आपको क्या निकालना है यहाँ पर, स्लम की स्टोरेज कैपेसिटी। देखो कहने के लिए तो इसमें आपको वॉल्यूम ही निकालनी है, क्योंकि कैपेसिटी का मतलब ही वॉल्यूम होता है कि उसमें कितना स्पेस है, है ना। आप सोच रहे होंगे वॉल्यूम तो हमने ऊपर निकाला है, निकाला है ना हमने वॉल्यूम ऊपर, ठीक है ना। ये अभी किसमें निकाला था, ये रहा what is the volume second वाले में सिक्सटी, लेकिन देखो यहाँ पर है सिक्सटी मीटर क्यूब और आपको यहाँ सारे आंसर लीटर में दे रखे हैं। इसका मतलब कुछ नहीं करना, आपको इसी वॉल्यूम को लीटर में कन्वर्ट कर देना है, तो आपका फिफ्थ वाले का भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको और देख लेते हैं। इस भूमिगत होदी की धारिता कितनी होगी, तो वही आपको यहाँ पर आयतन बताना है। तो आयतन हम पहले ही निकाल चुके हैं, लेकिन मीटर क्यूब में निकाला है, अब हमारे को लीटर में निकालना है। तो अगर हमने बी पार्ट गलत किया तो हमारा जो ये लास्ट वाला है फिफ्थ वाला पार्ट, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो फिफ्थ पार्ट देखो कैसे करेंगे।
आपके पास आया था सिक्सटी मीटर क्यूब, तो एक मीटर क्यूब में ना, वन मीटर क्यूब में थाउजेंड लीटर होते हैं, ये यूनिट आपको याद रखनी है। तो फिर सिक्सटी मीटर क्यूब में कितने होंगे, सिक्सटी इंटू में थाउजेंड, ठीक है, तो सिक्सटी थाउजेंड लीटर। अब आप देख लो आपका कौन सा ऑप्शन है, सी वाला आपका यहाँ ऑप्शन आ गया, यहाँ पर भी आपका सी वाला ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो आप देख लो इसमें एक आधा क्वेश्चन तो आपस में ही कनेक्ट था, जैसे सेकंड और फिफ्थ वाला, सेकंड सही होगा तो फिफ्थ तो सही हो जाएगा, बस हमें लीटर में निकालना था, ठीक है ना। चलिए ये वाला क्वेश्चन सेवनटीन हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है हमारे पास। तो देखो इसमें आपसे कह रहे हैं data of height of class tenth student was collected and organised as the following frequency distribution table, observe the median class and modal class. आपको यहाँ पर डेटा दे रखा है टेंथ क्लास के बच्चों का, जिनकी हाइट के बारे में आपको बता रखा है, ठीक है। तो इसमें आपको मीडियन क्लास और मॉडल क्लास देखनी है, ठीक है ना। अभी उसने ऐसा बोला नहीं है एकदम निकालनी है, क्योंकि हमारे को तो जो ये फाइव क्वेश्चंस दिए होते हैं उनके आंसर देने हैं ऐसे, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं। दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों की लंबाई को मापा गया और निम्न बारंबारता बंटन सारणी में दर्शाया गया। मध्यक वर्ग एवं बहुलक वर्ग पर ध्यान दीजिए, ठीक है। वही चीज आपसे कह रहा है, दसवीं कक्षा के जो भी विद्यार्थी थे उनकी लंबाई को मापा और इस सारणी में, सारणी के जरिए हमको बता दिया गया। अब हमारे को यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस के आंसर दे रखे हैं, आपको पता चल रहा है ना कि केस स्टडी कौन से चैप्टर की आई हुई है, चैप्टर नंबर फोर्टीन की आई हुई है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे यहाँ। तो हमसे कह रहे हैं यहाँ पर what is the upper limit of median class, median class की अपर लिमिट क्या होगी, ठीक है। सबसे पहली बात तो अपर लिमिट क्या होता है और मीडियन क्लास क्या होता है। तो मीडियन क्लास का मतलब होता है कि जो हम मीडियन की पूरी टेबल बनाते हैं ना, उसमें से निकलती है वो क्लास। कैसे निकलेगी वो मैं आपको यहाँ बताती हूँ। मैंने यहाँ पहले ये टेबल बना लेती हूँ, आगे भी इसको अभी एक क्वेश्चन में और चाहिएगी, तो मेरे को सी आई मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ, ठीक है, फ्रीक्वेंसी यहाँ लिख लेती हूँ, और जब मीडियन निकालते हैं तो सी एफ तो निकालना ही निकालना पड़ता है, है ना। तो चलो मैं यहाँ लिख लेती हूँ। तो वन फोर्टी से शुरू था ये, फाइव फाइव का गैप था, ठीक है। एक बार फ्रीक्वेंसी देख लेते हैं, five fifteen twenty five thirty fifteen ten, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं five fifteen twenty five thirty fifteen और टेन थी, ठीक है ना। अब मीडियन क्लास के लिए मुझे पहले सी एफ चाहिए। सी एफ कैसे निकालते हैं, पहले वाला ऐसे ही रहने देते हैं, अब इसमें प्लस कर करके लिखते रहेंगे। तो फाइव में ये फिफ्टीन प्लस किया तो ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी में ट्वेंटी फाइव प्लस किया तो फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में थर्टी प्लस किया तो सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव में फिफ्टीन प्लस किया नाइन्टी, नाइन्टी में टेन प्लस किया हंड्रेड, इसका मतलब फ्रीक्वेंसी का टोटल आ गया हंड्रेड। तो एन बाई टू मैं यहाँ से निकाल पाऊंगी, हंड्रेड बाई टू, इसका मतलब आ गया फिफ्टी। अब इस फिफ्टी को ढूंढेंगे सी एफ में। कई बच्चों को ये कंफ्यूजन होती है फिफ्टी ये ढूंढते कहाँ पर है, तो हम इसको ढूंढते हैं सी एफ में ढूंढते हैं जब भी एन बाई टू से हम निकालते हैं तो। तो फोर्टी फाइव तो नहीं होगा, ये वाला होगा, ठीक है ना। अब देखो ये आ गई आपकी मीडियन क्लास, ठीक है। इसमें जो ये होती है ये होती है हमारी लोअर लिमिट, अगर आपसे क्वेश्चन में कभी पूछे तो याद रखिएगा। और जो ये होती है ये होती है हमारे पास अपर लिमिट, ठीक है। अब हमसे फर्स्ट वाले में अपर लिमिट पूछी थी मीडियन क्लास की, मिल गई आपको 160, बस 160 पे अब आप टिक लगा दो, एक सेकेंड, ठीक है। कहाँ पर है 160, ये रहा, ये यहाँ पर भी हम इसमें 160 पे टिक लगा देते हैं, ठीक है। चलिए सेकंड देखते हैं। सेकंड में हमसे यहाँ कह रहे हैं what is the value of median height. अब मीडियन हाइट मतलब कि आपसे वो मीडियन ही पूछ रहा है कि कितना है, ठीक है। मध्यक लंबाई का क्या मान है, तो मतलब मीडियन निकालना पड़ेगा। तो आधी टेबल तो हम फर्स्ट में ही बना चुके थे, बना चुके हैं ना, तो चलिए सेकंड में यही हमारे पास काम आ जाएगी। तो अगर हम मीडियन देखें तो उसका फॉर्मूला होता है हमारे पास L plus N by two minus का सी एफ अपॉन में एफ इंटू में एच। तो एल मतलब अभी मैंने आपको बताया था कि लोअर क्लास होता है, तो वो है मेरे पास 150, एन बाई टू मेरा निकला था 50, सी एफ, सी एफ हमेशा एक ऊपर वाला लेते हैं तो वो हो जाएगा 45, एफ हमेशा उसके सामने वाला ही लेते हैं जो मीडियन क्लास होती है 30, एच मतलब इन क्लास इंटरवल्स के बीच में कितना गैप है, ठीक है। तो 155 प्लस 5 अपॉन में इसको मैंने इससे यहाँ डायरेक्ट कट कर दिया तो 6 आ गया, क्योंकि ये वन मार्क्स के क्वेश्चन है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको लिखने की जरूरत नहीं है, थोड़ा शॉर्टकट लगाना ताकि जल्दी हो जाए, ठीक है। तो ये 0.833, तो यहाँ से आपका आंसर आ गया 153.83, तो ये आपकी मीडियन आ गई। चलो ढूंढ लो कहाँ पर है ये, ये रहा, और इसमें देखते हैं, इसमें हमारे पास ये रहा, ठीक है। अब कह रहा है what is the lower limit of modal class. अब मॉडल क्लास क्या होता है? मॉडल क्लास मतलब जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा होती है, मोड वही तो होता है। तो इसमें से अगर मैं देखूं सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है इसकी, है ना, तो यहाँ पर है, ये अभी मैंने आपको बताया था लोअर लिमिट होती है, ये अपर होती है, तो 155 होगी इसकी। तो चलो ये तो हो गया मेरा 155। हिंदी मीडियम वालों के लिए भी देख लेते हैं। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा क्या है? निम्न सीमा पूछ रहा है यहाँ आपसे, ऊपरी सीमा नहीं पूछ रहा। तो बहुलक वर्ग होगा क्या? जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा है, तो बारंबारता इसकी सबसे ज्यादा है, तो ये है मेरी निम्न सीमा।
ठीक है, और ये है मेरी ऊपरी सीमा, तो इसका मतलब 155 होगा, तो हमने यहाँ पर लगा दिया टिक 155, ठीक है। फिर आपसे यहाँ पर कह रहा है कि क्या करना है आपको, बहुलक लंबाई का क्या मान है, इसका मतलब आपको यहाँ पर मोड निकालना है। What is the value of modal height, तो अब मोड निकालना है तो फिर मोड का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, है ना, तो उसको यहाँ पर करते हैं। फोर्थ वाला था ना, तो मोड का फॉर्मूला आपके पास यहाँ पर होता है, अगर हम फॉर्मूला देखें तो होता है L plus F one minus F naught, two F one minus F naught minus F two into में एच, ठीक है। अब अगर हम अपने मॉडल क्लास देखें तो मेरी मॉडल क्लास थी यहाँ पर ये, यही थी मेरी मॉडल क्लास भी, क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है थर्टी। याद रखिएगा मॉडल क्लास हमेशा फ्रीक्वेंसी में देखते हैं, सी एफ सिर्फ मीडियन के लिए निकलती है, ना मीन के लिए निकलती ना मोड के लिए निकलती, ठीक है। तो एफ वन और एफ नॉट वगैरह ये सब कुछ क्या होते हैं यहाँ पर देखो, एल तो पता ही चल गया है वन फिफ्टी फाइव है। अब बात आती है एफ वन की, तो एफ वन यही होता है जो मॉडल क्लास पे लिखा हुआ है, तो थर्टी। एफ नॉट उसके ऊपर वाला होता है, थर्टी के ऊपर है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। टू इंटू में थर्टी माइनस एफ नॉट ऊपर वाला होता है, एफ टू मेरा नीचे वाला होता है हमेशा, जो मॉडल क्लास होती है उसके नीचे वाला, तो माइनस का फिफ्टीन। एच आपको पता ही है उनके बीच का गैप होता है, ठीक है। तो one fifty five plus five यहाँ पर आ जाएगा आपके पास, सिक्सटी में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे फिर फिफ्टीन, तो ट्वेंटी आ जाएगा इंटू फाइव, इसको इससे काट दिया मैंने, फोर आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये आ गया मेरे पास one fifty five plus five upon four, तो बस one fifty five plus one point two five divide कर दिया मैंने, यहाँ पर मेरे पास one sixty five point two five answer आ गया। ये है मेरी मॉडल क्लास। तो चलिए देखते हैं कहाँ है हमारे पास ये आंसर, ये रहा, ठीक है। कैलकुलेशन जितनी शॉर्ट हो सके उतनी करनी है आपको। लास्ट में कह रहा है what is the value of mean height, तो देखो इस क्वेश्चन में आपसे मीन भी पूछ लिया, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है ये केस स्टडी का, है ना। मीन, मीडियन और मोड दोनों ही चीज, तीनों चीजें पूछ ली है, तो मीन भी इसी में ही निकाल देते हैं। कैसे निकालें, देखो मीन के लिए ना एक बहुत आसान सा जो फॉर्मूला है वही वाला हम लगाने वाले हैं। पहले मैं यहाँ फॉर्मूला लगा देती हूँ। तो मीन का फॉर्मूला हम यही करने वाले हैं, समेशन एफ एक्स अपॉन में समेशन एफ। समेशन एफ मुझे पता है हंड्रेड है, फ्रीक्वेंसी इसका टोटल, एफ एक्स नहीं पता, तो इसका मतलब अगर मैं यहाँ पर एक्स निकाल लूँ, एफ और एक्स चाहिए ना, तो एफ ये वाली ऐसा करते हैं, एक बार दोबारा यहाँ लिख लेते हैं, five fifteen twenty five thirty ten ना, यहाँ लिख लेते हैं एफ। तो वो थी मेरे पास five fifteen twenty five thirty और उसके बाद थी फिफ्टीन, फिर थी टेन। अब मुझे एक्स निकालना है, फिर एफ एक्स आएगा। तो देखो एक्स निकलता कैसे है, इन दोनों को प्लस करना है, 140 प्लस 145 डिवाइड करना होता है टू से, मतलब निम्न सीमा को ऊपरी सीमा में जोड़ना है और टू से डिवाइड करना है, upper limit plus lower limit divided by two.
ठीक है, इनके बीच का होता है एक्स मिड वैल्यू। ठीक है, तो कितना आएगा, ये आएगा 142.5। ऐसे कर करके ना मैंने यहाँ पर सारे ही निकाल दिए। तो ये मैंने निकाला अपना 142.5, ठीक है, ये निकाला 147.5। अब मैं एक चीज़ आपको यहाँ बताना चाहूँगी, वैसे ये क्वेश्चन बहुत लेंदी हो गया तो आप एक एक का मत निकालिएगा। आपको पता है कि जो आपकी क्लास इंटरवल है, ठीक है, उसमें पाँच पाँच का गैप है, तो बस इसमें पाँच पाँच जोड़ते रहो। एक एक का निकालोगे बहुत टाइम लग जाएगा और ये वन मार्क के क्वेश्चन है, इतना टाइम हमें इसको नहीं देना है। जल्दी जितनी शॉर्ट कैलकुलेशन हो जाए हमें वो करनी है इसमें। ठीक है, अब इसको इससे इंटू करना है तो seven one two point five two two one two point five आ जाएगा। कैलकुलेशन बिल्कुल ठीक करना, ऐसा ना हो जल्दी के चक्कर में कैलकुलेशन गलत हो जाए और सारे आंसर गलत निकले, क्योंकि हर एक आंसर एक दूसरे से यहाँ पर आप देख लो कनेक्ट हुआ हुआ है। ठीक है, इसका टोटल चाहिए था मुझे, बस लो मिल गया मुझे इसका टोटल। अब वही टोटल उठा के मैंने यहाँ पर रख दिया। ठीक है, तो यहाँ से मेरा क्या आ गया, मीन आ गया, आ गया ना। तो चलिए यहाँ देख लेते हैं, तो मध्य लंबाई का क्या मान होगा, तो कितना मान आया था मेरा 155.75 आया था। तो देखो यहाँ पर ये है नहीं कोई भी, तो ये वाला हम लेंगे। क्यों हम ये वाला लेंगे, ये इसलिए लेंगे क्योंकि जो आपके ये मल्टीप्लाई करके आए हैं ये जो है मैंने राउंड में ले लिया है इसीलिए। ठीक है, तो राउंड फिगर में यही आएगा तो हम इसको ले लेंगे, ये रहा। ठीक है, यहाँ तक ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर 18। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं जल्दी से कि क्वेश्चन 19 हमसे क्या कह रहा है। तो यहाँ पर कह रहा है Jawaharlal Nehru stadium is a multipurpose sports stadium and is a very popular sports stadium of Delhi. It has a capacity of seat 60,000 peoples. The stadium is conducting the annual sports competition soon. ठीक है, the curator of the stadium is asked to figure out the dimensions for carving out some areas allotted for a hockey court and a shooting range as shown in the figure. ये रही आपके पास फिगर। ठीक है, फिर यहाँ कह रहे हैं the shapes of the hockey court and the shooting range are square and triangle, मतलब इनकी शेप बता रखी है, ये स्क्वायर की शेप का, ये ट्रायंगल की शेप का है। Both of the courts have a common edge that touches the center of stadium. The construction of the shooting edge is such that the angle at the center is 90 degree. The radius of the stadium is 180. एक बार हिंदी मीडियम वालों के लिए पढ़ लूँ फिर समझाती हूँ। कह रहे हैं जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली का एक बहुत बड़ा और प्रसिद्ध खेल का मैदान है। इस मैदान में साठ हजार लोग के बैठने की क्षमता है। इस स्टेडियम में जल्द ही वार्षिक खेल प्रतियोगिता का आयोजन होना है। मैदान मैदान के क्रिएटर को हॉकी कोर्ट और शूटिंग रेंज के लिए आवश्यक क्षेत्रफल के अनुसार सीमा रेखाएं आलेखन को कहा गया, जैसे कि चित्र में दर्शाया गया है। अभी मैं आपको पिक्चर दिखाऊंगी पूरी, एक बार मैं इसको रीड कर लूँ पूरा। हॉकी कोर्ट और शूटिंग रेंज के आकार क्रमशः वर्ग और त्रिभुज हैं। दोनों कोर्ट का एक उभयनिष्ठ सिरा स्टेडियम के केंद्र को छूता है। शूटिंग रेंज की रचना इस प्रकार की गई है कि केंद्र पर 90 डिग्री का कोण बनाता है। स्टेडियम की त्रिज्या 180 मीटर है। देखो है क्या यहाँ पर, ये आपको एक स्टेडियम दे रखा है, ये रहा, ठीक है। इसमें दो आपको ये अलॉट करते हैं, एक शूटिंग रेंज और एक हॉकी कोर्ट। अब वो कह रहे हैं जो ये शूटिंग रेंज है ट्रायंगल की शेप का है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम का है ये, ठीक है। बाकी सब हमें इतना डिटेल में नहीं समझना है, हमको मेन है इन फिगर से। तो ये ट्रायंगल की शेप का और ये आपको किसकी शेप का दे रखा था, स्क्वायर की शेप का। अब वो ये कह रहा है कि जो यहाँ पर एंगल बन रहा है इसका, ये वाला, ये 90 डिग्री का बन रहा है। देखो उसने लिख के दिया है यहाँ पर, शूटिंग रेंज की रचना इस प्रकार की गई है कि केंद्र पर 90 डिग्री का कोण बनता है। तो ये 90 डिग्री का केंद्र पर कोण बना रहा है, सेंटर पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। साथ के साथ जो ये स्टेडियम पूरा है, आप देख लो ना, ये सर्कल शेप का है, तो इसकी त्रिज्या मतलब कि इसकी रेडियस आपको दे रखी है यहाँ पर, रेडियस 180, ये आपको गिवन है, ठीक है। अब आपसे यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पूछ रहा है इस पे बेस्ड, क्या क्वेश्चंस है देखते हैं। चलो क्वेश्चंस यहाँ पर है, ये यहाँ आपसे कह रहा है what is the area allotted to shooting range, shooting range को कितना एरिया दिया गया वो बताना है। शूटिंग रेंज का क्षेत्रफल कितना होगा। तो शूटिंग रेंज तो ट्रायंगल शेप का था ना, और ट्रायंगल में भी इसमें एक 90 डिग्री दे रखा है, तो इसका मतलब इसमें तो मैं हाफ बेस इंटू हाइट लगा सकती हूँ। क्षेत्रफल उसका वही होता है ना एरिया, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया ना ये, तो राइट एंगल ट्रायंगल तो हाफ बेस इंटू हाइट होता है। तो यहीं पर अगर हम इसको करें तो ये तो मेरे पास half into B into H हो जाएगा। अब हाफ इंटू बी भी मेरा ओ बी है और ये दोनों ही मेरी रेडियस आएगी। देखो ये अगर मैं यहाँ से ये देखूं, ठीक है, और ये ए ओ ए और ओ बी, और ये दोनों ही इसके सर्कल की रेडियस है, त्रिज्या है, और ये मुझे दोनों गिवन थी 180, क्योंकि सर्कल की रेडियस तो सारी सेम ही होती है। तो अगर ओ ए 180 है तो फिर ओ बी भी 180 होगा, दोनों ही मेरी सर्कल की रेडियस है और यही मेरा बेस और हाइट है। तो बस यहाँ पर मैंने रख दिया, तो यहाँ आ गया हाफ इंटू में 180 इंटू में 180, इसको मैंने इससे कट कर दिया 90, तो इसका मतलब 90 इंटू में 180, ठीक है ना। तो 16200 मीटर स्क्वायर मेरा यहाँ पर एरिया आ गया। ये लो, फर्स्ट तो जल्दी से हो गया। सेकंड में कह रहा है हॉकी कोर्ट का क्षेत्रफल, अब हॉकी कोर्ट का निकालना है, तो what is the area allotted to hockey court. तो देखो जो हॉकी कोर्ट है वो आपके पास स्क्वायर के शेप का है। अगर आप स्क्वायर का एरिया देखें तो उसका एरिया होता है साइड इंटू साइड, लेकिन मुझे इसकी साइड तो नहीं दे रखी है, तो इसकी साइड मैं यहाँ पर कैसे निकालूंगी। हाँ, मैं ये कर सकती हूँ कि मैं यहाँ से इसमें एक डायगोनल बना सकती हूँ, बना सकती हूँ ना डायगोनल, और ये इसके लिए तो डायगोनल है हॉकी कोर्ट के लिए, लेकिन ये सर्कल की रेडियस है, देखो ध्यान से, सेंटर से जा रही है और एक साइड टच हो रही है, तो ये मुझको पता है 180 है, तो ऐसा करते हैं डायगोनल से पहले साइड निकाल लेते हैं, फॉर्मूला होता है एक निकालने का, मैं यहाँ पर आपको बताती हूँ, ठीक है। तो उसका हमारे पास फॉर्मूला होता है डायगोनल इज इक्वल टू होता है रूट टू साइड। डायगोनल मुझे 180 दे रखा है यहाँ पर क्योंकि वो रेडियस ही है, रूट टू साइड। तो यहाँ से मैंने साइड निकाली, वो आ गई मेरे पास 180 अपॉन में रूट टू। बस एरिया निकाल दो, एरिया क्या होता है साइड इंटू साइड, तो इसका मतलब 180 अपॉन में रूट टू इंटू में 180 अपॉन में रूट टू, ठीक है ना। तो 180 इंटू में 180 रूट टू रूट टू कितना हो जाएगा टू, इसको इससे कट किया 90, और यही सेम अब अभी मैंने ऊपर भी मल्टीप्लाई किया था, तो दोबारा मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, वही लिख दो। दिखा देती हूँ मैंने कहाँ किया था, फर्स्ट वाले पार्ट में ये रहा, किया है ना। तो इन सब चीज़ों का केस स्टडी के टाइम पे आपको ध्यान रखना है ताकि आपकी कैलकुलेशन कम होए और टाइम सेव हो जाए, ठीक है। चलिए थर्ड वाला देखते हैं जल्दी से। If the team of a creators managing the stadium like to allot space for some more sports, how many area is available to them? Creator के पास अन्य खेलों के लिए स्टेडियम का कितना क्षेत्रफल उपलब्ध है? अब यहाँ पर आपसे कह रहे हैं कि जो ये पूरा स्टेडियम है, जो ये सर्कल शेप का स्टेडियम है, अगर इसमें हम और और गेम्स भी ला दें, जैसे ये हॉकी कोर्ट और शूटिंग रेंज तो है और एक दो और अरेंज करें, तो उनके लिए कितना एरिया है, कितना क्षेत्रफल है उनके लिए, तो क्या करें? तो देखो अगर मैं इस सर्कल के एरिया में से क्या करूं, इन दोनों के एरिया को माइनस कर दूं, शूटिंग रेंज को और हॉकी कोर्ट को, इनका एरिया माइनस कर दूं, तो बचा हुआ एरिया मेरे पास फालतू ही है, तो उसमें हम और गेम्स कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। तो चलिए वही कर लेते हैं फिर हम, तो यहाँ पर माइनस कर लेते हैं, तो यहाँ कर लेते हैं इसको, वहाँ पर नहीं हो पाएगा ये। तो क्या करना है आपको, एरिया फॉर अदर गेम्स, अन्य गेमों का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे हम यहाँ पर, जो सर्कल का एरिया है वृत्त का वो होता है pi r square minus shooting वाले का भी मैंने फर्स्ट वाले में निकाला था 16200 और हॉकी वाले का सेकंड वाले में निकाला था क्षेत्रफल, दोनों का एरिया निकाला है, दोबारा निकालने की जरूरत नहीं है, वही लिख देना। हाँ लेकिन अगर आपका वन और टू में से कोई सा भी गलत हुआ तो फिर आपका थर्ड वाला भी गलत होगा, तो इसलिए उसको सही से निकालना, ठीक है। तो मैंने यहाँ पाई का मान रखा 3.14, आर तो मुझे पहले से ही दे रखी है 180 इंटू वन एट्टी माइनस इन दोनों को प्लस कर दिया तो 32400 आ गया, ठीक है। इन तीनों को मैंने यहाँ पर मल्टीप्लाई किया तो मेरा 101736 आया माइनस 32400, बस 69336 आपका आंसर आ गया मीटर क्यूब स्क्वायर। तो देखो कहाँ पर है ये, कहीं पर है ये आंसर, ये रहा, ठीक है ना। तो तीन पार्ट हो चुके हैं हमारे। चलिए फोर्थ वाला देखते हैं हम यहाँ पर कि फोर्थ वाले में ही हमसे यहाँ क्या कह रहा है, यहाँ आपसे कह रहा है if the boundaries of the hockey court and shooting range are to be fenced then what is the length required in metre of the fencing.
यदि हॉकी कोर्ट और शूटिंग रेंज की सीमाओं पर बाड़ लगानी है तो आवश्यक बाड़ की कुल लंबाई कितनी होगी? अब देखो आपको ना जो ये स्टेडियम के अंदर दो गेम्स दे रखे थे, हॉकी कोर्ट और शूटिंग रेंज, इन पे क्या करना है आपको, फेंसिंग करनी है। तो फेंसिंग तो आप बाहर बाहर करोगे ना, है ना, यही तो करोगे आप, इसमें बाहर बाहर फेंसिंग करोगे, यहाँ पर हो गया, यहाँ पर हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर, ऐसी इसके शूटिंग रेंज के भी बाहर बाहर आप करोगे। तो इसके लिए तो आपको इसका पेरीमीटर चाहिएगा, लेकिन आपने तो फर्स्ट और सेकंड दोनों में एरिया निकाला है, तो इसका मतलब अब आपको पेरीमीटर निकालना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा ना पेरीमीटर। तो ट्रायंगल का पेरीमीटर होता है सम ऑफ ऑल साइड। तो दो साइड तो मुझे पता है क्योंकि दो वो मेरी रेडियस थी सर्कल की, वृत्त की त्रिज्या थी, तो ये दोनों तो मुझे पता है। अब ये ए बी कैसे निकालूं, तो ए बी निकालनी पड़ेगी। तो देखो ये तो मेरा समकोण त्रिभुज है ना, राइट एंगल ट्रायंगल, इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगा के निकाल लेते हैं, तो यहाँ निकाल देते हैं इसको। तो फोर्थ वाला हम यहाँ पर करते हैं। तो सबसे पहली बात मैं यहाँ पर वो ट्रायंगल ना एक बार रफली बना लेती हूँ। तो ये मेरे पास ए बी था, ठीक है, ये ओ था, तो ये 180 है, ये 180 है, मतलब मुझको ये निकालना है। तो ए बी का स्क्वायर जो है वो ओ बी के स्क्वायर के प्लस ओ ए के स्क्वायर के बराबर होगा, मतलब 180 का स्क्वायर प्लस 180 का स्क्वायर, है ना। इसको मैं यहाँ पर क्या लिख सकती हूँ, ए बी हटाया, रूट दो बार 180 का स्क्वायर है तो 2 और 180 का स्क्वायर, ठीक है, और स्क्वायर हटाते ही रूट लगा दिया, तो ये 2 तो अंदर ही रह जाएगा, 180 मेरा रूट से बाहर आ जाएगा, स्क्वायर से रूट कट गया। चलो तो पेरीमीटर निकाल लेते हैं, किसका निकालना है, ट्रायंगल का, मतलब शूटिंग रेंज का। तो 180 root two plus 180 plus 180, sum of all sides होता है, सारी भुजाओं का योग। तो इन सबको हम क्या करेंगे, प्लस कर दें, आप चाहो तो इसमें से कॉमन भी ले सकते हो, ठीक है। तो ये आ गया मेरे पास 180 रूट टू प्लस टू, बस यही है। ये तो मेरे पास किसका निकला है, लेकिन सिर्फ उसका शूटिंग रेंज का, अभी मुझे हॉकी कोर्ट का भी निकालना है, तो वो स्क्वायर की शेप का है, है ना, स्क्वायर की शेप का, तो उसका पेरीमीटर होता है मेरे पास फोर इंटू में साइड। तो साइड पता है बिल्कुल, अभी जब हमने एरिया निकाला था तब साइड निकाली तो थी 180 अपॉन में रूट टू निकाली थी ना, तो बस वही यहाँ पर हम यूज करने वाले हैं। तो देखो इंटू रूट टू अपॉन में रूट टू रैशनलाइज कर दिया मैंने, तो फोर इंटू में one eighty root two upon में टू, इसको इससे कट कर दिया, तो मेरा आ गया यहाँ पर कितना, टू को 180 से इंटू किया थ्री सिक्सटी रूट टू आ गया। अब टोटल निकालना है, निकालना है ना टोटल, तो यहाँ निकालते हैं।
रिक्वायर्ड पेरीमीटर जो हमको चाहिए, दोनों को जोड़ दो और कुछ नहीं करना है। तो शूटिंग रेंज का था 180 eighty root two plus two plus इसका है 360 रूट टू, ठीक है। अगर मैं इसको खोल लूँ तो ये 180 रूट टू और 180 को टू से करूंगी तो 360 आ जाएगा और ये है 360 रूट टू, ठीक है। तो ये 360 ऐसे ही रहने दो और रूट टू रूट टू वाले दोनों प्लस कर दो तो वो हो जाएगा मेरे पास 540 रूट टू, है ना। अब यहाँ से 180 कॉमन ले लो तो ये आ जाएगा मेरे पास टू, क्योंकि 182 जो 360 और 180 की टेबल में 543 पे आता है रूट टू ऐसी है, तो इसका मतलब ये मेरा आंसर है 180 ब्रैकेट में three plus two root two. चलो ढूंढो जल्दी से ऑप्शन में कहाँ पर है। 180 ब्रैकेट में two plus three root two, यही चाहिए थे ना, ये रहा बी वाला हमारा ऑप्शन आ गया, ठीक है। चलिए लास्ट पार्ट और देख लेते हैं। If the cost of fencing is rupees six per metre, देखो यहाँ पर आपसे पूछ रहा था फोर्थ वाले पार्ट में कि जो फेंसिंग करनी है उसकी कितनी लेंथ होगी, तो वो आपने बता दी, और यहाँ पर आपको सेम कॉस्ट पूछ रहा है, जैसे अभी हम एक पीछे क्वेश्चन करके आए थे ऊपर सेवनटीन केस स्टडी में, है ना, एक बार एरिया पूछा था फिर कॉस्ट पूछी थी, सेम वही चीज इन्होंने यहाँ की है। तो अगर आपने ये फेंसिंग वाला क्वेश्चन किया है तो आप कॉस्ट वाला भी कर लेना, मल्टीप्लाई करना होगा सिर्फ आपको, क्योंकि आपको पता है जो कॉस्ट है वो क्या होगा, पेरीमीटर इंटू में पर मीटर कॉस्ट, यही होता है ना। तो बस आपको वही निकालना है, what is the total cost of fencing. तो यदि बाड़ लगाने पर प्रति मीटर रुपी छः का खर्चा आता है तो बाड़ लगाने पर होने वाला कुल खर्चा कितना होगा। तो कैसे निकालेंगे कुल खर्चा, जितनी मेरी ये फेंसिंग आई की वो आई है लंबाई, इसको सिक्स से इंटू कर दूंगी, तो बस यही कर देते हैं इसको। तो ये तो आसान सा पार्ट था, जल्दी से हो गया क्योंकि हमने इसका ऊपर वाला पार्ट किया है। वैसे आपको कोई से भी फोर पार्ट्स करने हैं, आपकी मर्जी है। तो ये आ जाएगा आपके पास two plus three root two, ठीक है ना। तो ये आ गया आप पे वन जीरो एट जीरो और two plus three root two rupee आ गए। तो ढूंढ लो कहाँ पर है, ये रहा सी वाला ऑप्शन है ये two plus three root two. तो लो ये आपकी कॉस्ट आ गई, आ गई ना कॉस्ट। तो एक आधे क्वेश्चन जो है वो आपस में कनेक्ट होते हैं, तो बिल्कुल ध्यान से आप इसको कीजिएगा, ठीक है। पहले एक बार देख लीजिएगा पांचों में से आपको कौन कौन से चार क्वेश्चन अच्छे से आते हैं, वही करना। चलिए अब लास्ट वाली केस स्टडी और यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रोबेबिलिटी की है, ये आसान सी है। देखो कह रहे हैं यहाँ cards on which number one to hundred are written, one number on one card and number no number is repeated is put in a bag and are mixed thoroughly. A card is drawn at random from the bag. ठीक है, हिंदी मीडियम वालों के लिए पढ़ लूँ, एक साथ समझाती हूँ। कुछ पर्चियों को जिन पर एक से सौ तक संख्याएं अंकित है, एक थैली में डालकर मिलाया गया, उस थैली में से एक पर्ची निकाली है। आपने क्या किया है, वन टू हंड्रेड तक के नंबर एक कार्ड पे लिख लिए और एक बैग के अंदर डाल दिया, ठीक है। अब बैग में से आपने एक पर्ची निकाली है, चलो देखते हैं अब हमसे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पर। तो फर्स्ट में तो हमसे यही पूछ रहे हैं What is the probability that the card taken out has an odd number. बताओ कि वो जो कार्ड आपने निकाला है वो ऑड नंबर होगा। तो वन से हंड्रेड तक में कितने ऑड नंबर होंगे वो ढूँढने पड़ेंगे, है ना। कह रहा है निकली गई पर्ची पर एक विषम संख्या होने, लिखी होने की क्या प्रायिकता है। तो आपको ऑड नंबर मतलब विषम संख्या बतानी है। तो देखो आपको इतना तो पता है कि जो आपके पास यहाँ पर नीचे आएगा, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ ऑड नंबर, टोटल आउटकम तो हंड्रेड ही आएँगे क्योंकि आपके पास हंड्रेड वो थी स्लिप्स। अब इसमें हंड्रेड में फिफ्टी ऑड होंगे और फिफ्टी इवन होंगे, ऐसी तो होंगे, तो इसका मतलब ऑड नंबर मेरे फिफ्टी है, ठीक है। तो जीरो से जीरो मैंने काट दिया, विषम संख्या मेरी फिफ्टी हो गई ना, तो फाइव अपॉन टेन, तो कितना आ गया यहाँ पर मेरा, तो आ गया मेरा जीरो पॉइंट फाइव। अब जीरो पॉइंट फाइव कौन सा है भाई, कोई सा भी नहीं दिख रहा मुझे तो। तो जो जीरो पॉइंट फाइव जीरो है ना वही जीरो पॉइंट फाइव है, एक ही बात है इनकी, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। चलिए सेकंड देखते हैं। कह रहा है what is the probability that the card taken out has two digit odd number. अभी भी ऑड नंबर की बात कर रहे हैं लेकिन दो डिजिट के होने चाहिए वो इस बार, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है यहाँ पर, इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाली निकली गई पर्ची पर दो अंक के विषम संख्या है, होनी विषम संख्या ही है पर दो अंकों वाली होनी चाहिए, एक अंक वाली नहीं होनी चाहिए। तो देखो वैसे हमारे पास अगर हम देखें तो विषम संख्या हमारे पास पचास है, यहाँ पर हमने किया पचास है, है ना। तो इसमें दो अंक वाली ऐसा करते हैं, इसमें पचास में से ना एक अंक वाली हटा देते हैं, पचास है ना, एक अंक वाली कौन कौन सी हो सकती है, एक तो वन हो सकता है, ठीक है, एक थ्री हो सकता है, एक फाइव हो सकता है, एक सेवन हो सकता है और एक नाइन हो सकता है। तो पांच ही नंबर तो है ऐसे जो ऑड भी हैं और वन डिजिट के भी हैं। तो इन पांच नंबरों को हटा दो तो कितना बचा, फोर्टी फाइव बचा। तो इसका मतलब अब जो आपकी यहाँ पर आएगी टू डिजिट ऑड नंबर, तो वो क्या आएगी, ऊपर आएगा फोर्टी फाइव फेवरेबल आउटकम और नीचे आएगा आपके पास कितना आएगा नीचे हंड्रेड, तो आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर फाइव। है कहीं पर ऑप्शन में? बिल्कुल है, और होगा जब हमारा फर्स्ट वाला सही है तो सेकंड तो सही हो गई, बस ये एक अंक वाली तो हटानी थी, ठीक है। चलिए थर्ड देखते हैं। What is the probability that the card taken out has an odd number which is a multiple of eleven. अभी भी ऑड नंबर की बात कर रहा है, बस आप कह रहे हैं वो ऑड नंबर लिखो जो इलेवन का मल्टीपल है, उसकी प्रोबेबिलिटी बताओ। चलो यहाँ और देख लेते हैं। इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाली गई पर्ची पर एक ऐसी विषम संख्या लिखी है जो ग्यारह से विभाज्य है। तो विषम संख्या तो होनी चाहिए पर वो ग्यारह की टेबल में, इलेवन की टेबल में आनी चाहिए। अब मेरे को इतना तो पता है कि जो मेरी विषम संख्या है वो पचास है, क्योंकि वो मैंने अपने पहले में, पहले पार्ट में ही निकाल लिया था कि वो पचास है, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर ऑड नंबर निकालना है, ठीक है, क्या निकालना है उसके साथ, मल्टीपल ऑफ इलेवन होना चाहिए वो। तो देखो नीचे तो मेरा हंड्रेड ही आने वाला है और ऑड नंबर मेरे पास फिफ्टी है, पचास ऑड नंबर है, तो इसमें से ग्यारह के मल्टीपल कौन कौन से होंगे? तो इलेवन की टेबल आती कौन कौन सी है? इलेवन, ठीक है, यहाँ लिख देती हूँ इलेवन और उसके बाद ट्वेंटी टू, ये मेरा ऑड है। पहले टेबल लिख देते हैं, thirty three, forty four, fifty five, sixty six, seventy seven, eighty eight, ninety nine. बस ना वन वन जीरो तो आएगा नहीं क्योंकि सौ तक ही पर्ची डली हुई है। अब इसमें से ये काट दो, ये काट दो, ये काट दो और ये काट दो, क्योंकि ये मेरे इवन है, सम संख्याएं हैं, इनको हटा दिया। कितने बचे? एक, दो, तीन, चार, पाँच बचे। इसका मतलब ऑड नंबर और जो इलेवन के टेबल में भी आते हैं वो कितने हैं? सिर्फ पाँच ही है। तो इसका आंसर आ गया जीरो पॉइंट जीरो फाइव। कहाँ पर है भाई? ये रहा ए ऑप्शन। ठीक है, चलिए फोर्थ वाले देखते हैं। कह रहा है what is the probability that the card taken out has an odd number. अभी भी ऑड नंबर की बात कर रहे हैं, बस फर्स्ट वाला सही निकालना आप बिल्कुल कि ऑड नंबर फिफ्टी होते हैं, वरना सारे पार्ट गलत हो जाएंगे लाइन से। ठीक है, which is not less than seventy, seventy से कम नहीं होना चाहिए, सेवेंटी से बड़े ऑड नंबर बताने हैं अब। चलो यहाँ भी देख लेते हैं। निकाली गई पर्ची पर एक ऐसी विषम संख्या लिखी होनी चाहिए कि प्रायिकता की लिखी होने की क्या प्रायिकता है जो सेवेंटी से कम नहीं है। तो सेवेंटी से कम नहीं होने चाहिए, तो इसका मतलब सेवेंटी वन से नाइन्टी के बीच, हंड्रेड के बीच के मुझे ऑड नंबर्स लिखने हैं, लिखने हैं ना। तो चलिए हम ऐसा करते हैं, यहाँ पर ना क्या करते हैं, चलो अब यहाँ कर लेते हैं वरना कुछ समझ नहीं आएगा आपको। तो seventy one, seventy three, seventy five, seventy seven, seventy nine, ये तो होंगे मेरे सेवेंटी वन से एट्टी तक, एक दो तीन चार पाँच, ऐसी फिर तो मेरे एट्टी वन से नाइन्टी तक में भी पाँच ही होंगे और नाइन्टी वन से हंड्रेड तक में भी पाँच ही होंगे, होंगे नहीं होंगे पाँच, तो पाँच पाँच दस प्लस पाँच पंद्रह हो गए। इसका मतलब पंद्रह विषम संख्या ऐसी है मेरे पास जो सेवेंटी के बाद होती है, ठीक है, सेवेंटी से बड़ी है और हंड्रेड से छोटी, हंड्रेड के अंदर अंदर है। तो बस यहाँ पर आप प्रोबेबिलिटी निकालने वाले थे ना, तो किसकी निकालने वाले हो अब आप यहाँ पर ऑड नंबर होना चाहिए, ठीक है, not less than कितना होना चाहिए आपके पास सेवेंटी, तो फिफ्टीन आया और नीचे आ गया मेरा हंड्रेड, तो जीरो पॉइंट वन फाइव मेरा यहाँ पर आंसर आ गया। तो आंसर ढूंढे तो डी वाला हमारा इसमें ऑप्शन ये रहा, डी। ठीक है, चलिए लास्ट रह गया, कह रहे हैं what is the probability that the card taken out has an odd number, फिर से ऑड नंबर की बात कर रहे हैं, पूरे केस स्टडी शायद ऑड नंबर पे बेस्ड चाहिए, which is not a multiple of eleven. तो अभी आपसे थर्ड पार्ट में कुछ ऐसे ही कह रहा था कि मल्टीपल ऑफ इलेवन होना चाहिए, और फिफ्थ पार्ट में कह रहा है मल्टीपल ऑफ इलेवन नहीं होना चाहिए, लेकिन ऑड नंबर होना चाहिए। ठीक है, इसकी इसकी क्या प्रायिकता होगी कि निकाली गई पर्ची पर एक ऐसी विषम संख्या लिखी हो जो 11 से विभाज्य नहीं है। तो 11 से विभाज्य थी कितनी संख्याएं? पांच। देखो एक बार वापसी आओ जरा थर्ड वाले पे, पांच ऐसी संख्याएं थी जो 11 की टेबल में, 11 की टेबल में आती थी, जो ऑड भी थी, है ना। तो अब जब पाँच फिफ्टी में से अगर आप यहाँ देखो फिफ्टी में से फाइव नंबर ऐसे हैं जो इलेवन की टेबल में आते हैं, तो इसका मतलब फोर्टी फाइव नंबर ऐसे हैं जो इलेवन की टेबल में नहीं आते हैं, है ना। जब पांच आते हैं तो इसका मतलब ये फोर्टी फाइव नहीं आते होंगे ना, तो बस ये तो सीधा ही आ गया आंसर। यहाँ पर लिख देंगे ऑड नंबर, ठीक है, और not a multiple of eleven, eleven का मल्टीपल नहीं होना चाहिए वो, तो इसका मतलब फोर्टी फाइव अपॉन में हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर फाइव। तो कहाँ है जीरो पॉइंट फोर फाइव, ये रहा डी, तो यहाँ पर भी डी आ गया, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। इसी के साथ ये वाली केस स्टडी भी हमारे यहाँ पर कंप्लीट होती है ट्वेंटी की। तो आज हमने सेवनटीन टू ट्वेंटी की फोर केस स्टडी कर ली, practice paper 2 की कंप्लीट हो गई केस स्टडी। अब जो नेक्स्ट पार्ट है वो आपके पास है पार्ट बी, जिसमें टू मार्क्स, थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, तो वो हम वो करेंगे, ठीक है। फिर मैं आपको बोलूँगी केस स्टडी में ज़्यादा टाइम मत लीजिएगा, शॉर्ट में कैलकुलेशन कीजिएगा, पर ऐसे कीजिएगा कि ठीक हो, जल्दबाजी के चक्कर में कोई कैलकुलेशन गलत मत करना, वरना सारे ही पार्ट्स गलत हो जाएंगे, क्योंकि आप देख लो एक पार्ट दूसरे पार्ट से कनेक्ट हुआ हुआ है, ठीक है ना। चलिए अब पार्ट बी जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.